नमस्कार, मैं Renu मिश्रा अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बहुत ही सुंदर सा Party wear Purse बनाने वाली हूँ, जो कि मैंने बचे हुए कपड़े से बनाया है। इससे पहले मैंने एक Batwa बनाया था। Batwa बनाने के बाद ये कपड़ा और ये बाकी मटेरियल बच गए थे, तो उसी का यूज़ करके मैंने ये सुंदर सा Purse बना लिया है। अगर आपके पास बचा हुआ Blouse piece या फिर सूट के बगल से जो कपड़ा निकलता है वो रखा हुआ हो, तो उससे ये Purse बहुत ही आसानी से बन जाएगा। दिखने में ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो आइए शुरू करें बनाना। तो ये देखिए, ये मैंने कपड़ा लिया है जो कि वेलवेट का कपड़ा है। तो ये छोटा सा पीस मेरे पास बचा हुआ था, तो इसी में से मैं ये Purse बनाऊंगी। तो पहले इसमें से कटिंग कर लेते हैं। तो ये सिक्स इंच पे ही देखिए दोनों साइड से मैंने ये मार्क कर लिया है। तो सिक्स बाई सिक्स का इस तरह से ये बॉक्स बना लेना है। अब इसको हम कट करेंगे। अब इसको कट करने के बाद देखिए ये सिक्स बाई सिक्स का ये कपड़ा मैंने कट कर लिया है। अब इससे इसे हमें फोल्ड कर लेना है इस तरह से, और देखिए इस तरह से एक ट्रायंगल बना लेना है। अभी जहाँ से मैंने निशान लगाया है वहीं से कट कर लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए अब इसको सीधा करके देखते हैं, ये एक ट्रायंगल शेप में बन गया है। इसी तरह से हमें एक पीस और कट करना है। तो अब इसको देखिए उसी कपड़े के ऊपर रख के और बिल्कुल इसी के बराबर कट कर लेंगे। तो ये दो पीस कट हो गया है, तैयार हो गया है। अब इसका देखिए टोटल देख लेते हैं मेज़रमेंट कितना आता है। तो इसका जो टोटल मेज़रमेंट है वो आ रहा है नाइनटीन इंच, यानी कि उन्नीस इंच टोटल कपड़ा हमें कट करना है। तो ये देखिए इसमें से एक साइड से मैं ये नाइनटीन इंच कपड़ा कट करूँगी और ये इसकी ऊंचाई इलेवन इंच रख रही हूँ। तो ये एक और पीस मैंने कट कर लिया है जो कि नाइनटीन इंच लंबा है और इलेवन इंच चौड़ा है। ये इलेवन बाई नाइनटीन का ये एक पीस रेडी हो गया है। अब हमें इसको क्विल्ट करना है। तो क्विल्ट के लिए देखिए मेरे पास पुराना शिफॉन का Blouse piece पड़ा हुआ है, इसका मैं अस्तर बनाऊंगी। अब जितना बड़ा ये मेन फैब्रिक है उसे थोड़ा बड़ा अस्तर कट करना है हमें। अस्तर के ऊपर रखेंगे ये फोम। अगर आपके पास फोम नहीं है तो आप आटे वाला बैग या फिर बुकरम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये देखिए फोम थोड़ा सा कम था तो उसको मैं जोड़ लगाऊंगी यहाँ पर, और फिर तीनों को मिला के हमें क्विल्ट कर लेना है। बिल्कुल इसी तरह से ये जो दोनों ट्रायंगल था उसके लिए भी हमें ये अस्तर और फोम कट कर लेना है और इसको भी क्विल्ट कर लेना है। तो ये देखिए क्विल्ट इस तरह से करते हैं, तीनों को बराबर करते हुए सिलाई शुरू करनी है।
अब ये दूसरे साइड से सिल लेना है। तो इस तरह से इसकी क्विल्टिंग कंप्लीट हो जाएगी। अब इसी तरह से जो दोनों ट्रायंगल पीस कट किए थे उनको भी क्विल्ट कर लें। तो ये तीनों पीस क्विल्ट हो गया है। अब जो भी एक्स्ट्रा फॉर्म अस्तर है सबको काट लेंगे। इसी तरह से दूसरा वाला जो पीस है उसको भी कट कर लें। तो ये देखिए सब कटिंग भी हो गई है, क्विल्टिंग भी हो गई है। अब इसमें हम सबसे पहले जिप लगाएंगे। तो ये देखिए कपड़े को सीधा और जिप को इस तरह से उल्टा रख के सील लेना है। अब हम जिप को सीधा इस तरह से करेंगे और ऊपर से प्रेस स्टिच करेंगे। अब जो जिप का दूसरा साइड है उसमें कपड़े का जो दूसरा किनारा है उसको मिला के सिल लेंगे। अब ये बीच से जिप को अलग कर देंगे ताकि इसमें भी दूसरी साइड भी प्रेस स्टिच कर सकें। तो ये देखिए इस तरह से ये जिप को और कपड़े को नीचे करते हुए प्रेस स्टिच कर लेना है। अब ये दोनों साइड जिप लग गया है। अब हम साइड से देखिए थ्री इंच पे दोनों तरफ से मार्क करेंगे इस तरह से। तो ये निशान लग गया है तीन इंच पे दोनों तरफ से। ये मेरे पास थोड़ी सी डोरी बची हुई जिससे कि हैंगर बनाऊंगी। तो ये सेवनटीन इंच लंबा ये दो पीस डोरी मैंने लिया है और ये मेरे पास बचा हुआ Lace है जिसको इसके ऊपर दोनों साइड लगाना है। तो जहाँ पर हमने ये थ्री इंच पे मार्क किया वहाँ पर डोरी को रखते हुए उसके ऊपर ये Lace को रखते हुए फिर दोनों तरफ से ऊपर और नीचे की तरफ से सिल लेना है इसको। बिल्कुल इसी तरह से दूसरी साइड भी सिल लेना है। डोरी को बराबर करते हुए उसके बाद सी लेंगे। अब ये जो भी एक्स्ट्रा है उसको काट लेंगे और दूसरी साइड में भी उसी तरह से Lace को और डोरी को लगा लेंगे। तो ये दोनों साइड डोरी और Lace दोनों लग गया है। अब इसमें हम रनर डालेंगे।
तो दोनों तरफ इस तरह से बराबर करते हुए रनर को डाल लेना है। अब रनर को डालने के बाद इसको पर्स को हम उल्टा करेंगे। तो ये पर्स को मैंने उल्टा कर लिया। अब जो दोनों पीस है साइड वाला उसको हमें इसमें जोड़ना है। तो इसके लिए देखिए बिल्कुल बीच में निशान लगा लेना है इस तरह से, दोनों साइड बीच में निशान लगा लेंगे हम। अब इसमें देखिए ये निशान लग गया है। अब जो ट्रायंगल वाला जो दोनों पीस है इसमें भी हमें इस तरह से इसको बिल्कुल आधे से फोल्ड करके और सेंटर में इस तरह से निशान लगा लेना है। अब ये जो इसमें जो निशान लगा है और कपड़े में जो निशान लगा है दोनों को मिलाते हुए, दोनों का सेंटर मिलाते हुए और फिर इसको हम चारों साइड से सिल लेंगे। अब ये दूसरी साइड भी सिल लेना है उसी तरह से, दोनों का सेंटर मिलाते हुए फिर इसको सिल लेंगे। अब ये देखिए इसकी सिलाई हो गई है। अब इसमें हम पाइपिंग कर लेते हैं। तो ये मेरे पास दो इंच चौड़ा ये कपड़ा है, जिससे कि इसका जो जहाँ पर सिलाई हुआ है वहाँ पर पाइपिंग कर लेंगे। तो जहाँ जहाँ सिलाई है वहाँ पर पहले एक साइड से इस तरह से सिलाई कर लें। अब ये देखिए अब दोनों को किनारा को जो है ना मिला के भी सिल लीजिए इस तरह से। अब एक्स्ट्रा कट करके फिर इसको देखिए एक बार फोल्ड करके फिर दोबारा फोल्ड करके और ये सीधा करते हुए इस तरह से पूरा सिल लें। इससे क्या है सिलाई नहीं दिखेगी। अब इसी तरह से दूसरी साइड भी पाइपिंग कर लें। तो ये दोनों साइड देखिए पाइपिंग मैंने कर लिया है। अब बैग को सीधा करके देखते हैं। बहुत ही सुंदर सा ये पर्स बन के तैयार हुआ और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हुआ। बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगी और जो भी बचा हुआ मटेरियल था उसी से ये पर्स बन के रेडी हो गया है।
ये पर्स आपकी हर तरह की साड़ी और सूट पे मैच करेगा, तो आप इस पर्स को ज़रूर ट्राई करना। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये सुंदर सा पर्स और मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूं। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.